आज सलाम अलेकूम आज मैं चॉप्सी बनाने जारी हूँ वैच चॉप्सी इसके लिए मैंने नूडल्स ले ली हूँ नूडल्स को मैं बॉइल करूंगी कड़ाई में मैंने पानी ले ली हूँ इसमें मैं नम्मक अड़ करूंगी और एक्चमस्च ओईल अड़ करूंगी और नूडल्स को हमें तोड़ना नहीं है ऐसे अख़ाई बॉइल करना है नूडल्स को हमें पूरा नहीं गलाना है नूडल्स हमारा बॉल हो चुका है इसे में एक छनी में निकाल लूँगी अभी हम नूडल्स प्राइ करेंगे उसके लिए मैं उसमें एक चमच ओईल अड़ करूंगी इस अच्छे से मिला लूँगी अभी इसमें मैं एक चमच कॉन फ्लोर एड़ करूंगी एक बड़ा चमच कॉन फ्लोर एड़ करूंगी उसको अच्छे से मैं मिला लूँगी अभी हम इसे प्राइ करेंगे एक कड़ाई ले लिए उसको मैं घरम अच्छे से घरम करूंगी उसमें मैं ओईल एड़ करूंगी और उसमें फिर नूडल्स एड़ करेंगे हम और नूडल्स को मैं एक साथ फूरा नहीं एड़ करना है एक एक बार में थोड़ा थोड़ा एड़ करेंगे और ओईल हम उसके साइड उसमें ऐसा ओईल एड़ करते जाएंगे गैस्टी प्लेम को हमें स्लो रखना है एक तरब से क्रीश्पी प्राइब हो चुका है अभी हम इसे फल्टी करेंगे समल के दोनों तरब से इसे हमें शेक लेना है फ्राइब कर लेना है नूडल्स हमारे फ्राइब हो चुका है इसे में फ्लेट में निकाल लूँगी और ऐसे हम सारे नूडल्स को फ्राइब कर लेंगे एक कड़ाई ले लिए उसमें मैंने दो बड़े चमा चॉइल एड़ करी हूं इसमें मैं लसून कांदा एड़ करूंगी हरे कंदे का वाइड पाच एड़ करूंगी लगाजर सिम्ला में रेड सिम्ला में चैड़ करूंगी क्रीन सिम्ला में सबजियों को हमें ज्यादा नहीं पकाना है दलाना नहीं है इसमें मैं गोवी भी एड़ करूंगी सारी सबजियों को हमें प्राइब कर लेंगे अच्छे से एक मिनिट तक हमें प्राइब करना है सबजिया अच्छे से प्राइब हो चुकी है अब इसमें मैं एक चम मस्ट सेजवाई एड़ करूंगी एक चम मस्ट टमाटों से सॉस एड़ करूंगी तोर्या सॉस एड़ करूंगी है एक चम मस्टी रिपना रेट चिली सॉस एड़ करूंगी एक चम मस्ट वैलिगर एड़ करूंगी एक चम मस्टी रिपना नम्मक टेज़ के हिसाब से एड़ करूंगी काली में ज्यादा चम मस्ट एरोमेट पाउडर एक चम मस्ट इस सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे पानी एड़ करूंगी में पानी में एक बॉइल आएगा फिर उसके बाद हम उसमें कॉन फ्लॉर का गोल एड़ करेंगे तो भॉइल आचुका है अभी आम उसमें गोल डालेंगे मैंने दो चममज गोल लेकर उसमें पानी में मिलात रशाव वह में एड़ करेंगे तोड़ा तोड़ा तर आट करेंगे पुप सीघ को थोड़ा और एड़ करों उसने वेट चॉपसी के ग्रेवी रेडी हो चुकी है अभी हम इसे सर्ब करेंगे आप लोगों को जरूर पसंद आएगी वीडियो अगर आप वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें और मुझे दुआओं में याद रखें अल्ला हपीज